हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? बढ़िया हैं सब? तो उम्मीद करता हूँ कि सब बढ़िया ही होंगे। तो आज की क्लास के लिए रेडी हैं आप सभी दोस्त। तो gk gs की जैसे कि आप सभी को मालूम है हमारी सीरीज़ चल रही है, gk gs की क्लासेस होती हैं, ठीक है, डेली हो रही हैं मॉर्निंग में, और मैथ्स की भी आपको मिल रही हैं साथ साथ में। और ये टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस जो हैं, ट्वेंटी क्वेश्चन हर एक क्लास में होते हैं, ठीक है, जिसमें कि आपको टारगेट जो है वो मैं कितना देता हूँ, फिफ्टीन क्वेश्चंस का। सिर्फ और सिर्फ कितने क्वेश्चन का, फिफ्टीन क्वेश्चन का। अगर आप ये सीरीज़ जो है वो कंटिन्यू करते हैं, ठीक है, तो गारंटेड है कि एग्ज़ाम आते आते जो है आप उस लेवल पे पहुंच जाएंगे कि आपके लिए gk gs जो है ज़्यादा टफ चीज़ नहीं रहेगी, ठीक है। तो चलते करते हैं क्लास को शुरू। तो ये लो, ये क्वेश्चन है, ये होमवर्क का क्वेश्चन था लास्ट क्लास का, तो इसका आंसर जो था वो क्या था, जुपिटर था, ठीक है। तो बढ़ते हैं आज के क्वेश्चन की ओर। आज का पहला क्वेश्चन क्या है? तो आज का पहला क्वेश्चन कहता है कि सूरजकुंड मेले की बात की गई है, ठीक है। सूरजकुंड मेला जो है हर साल लगता है भाई, हरियाणा में लगता है, ठीक है। कहाँ लगता है? हरियाणा में लगता है। और इन्होंने पूछा है कि कौन से महीने में लगता है, ठीक है, कौन से महीने में जो है ये सूरजकुंड मेला जो है वो लगता है। जल्दी से सभी दोस्त जो हैं वो आंसर बताते जाएंगे अपने साथ साथ कमेंट बॉक्स में। और अगर इसके सिवा किसी क्वेश्चन में किसी भाई को कोई डाउट रह जाए, कोई भी प्रॉब्लम हो, तो आप शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं इसके सिवा हरियाणा की। तो हरियाणा के आपको सभी को मालूम है कि न्यू सीएम जो है वो कौन है अभी हरियाणा के, ठीक है। अ, मनोहर लाल खट्टर के साथ मत जाइएगा, मनोहर लाल खट्टर जो हैं वो हट चुके हैं। अभी कौन है? अभी है नायब सैनी, ठीक है। कौन है भाई वो? नायब सैनी जो हैं वो अभी करंटली जो है वो सीएम है यहाँ के। और कैपिटल की बात कर ली जाए, कैपिटल कहाँ पे है? कैपिटल चंडीगढ़ है। क्या है कैपिटल इसकी? कैपिटल चंडीगढ़ जो है वो है। और बात करते हैं सूरजकुंड मेले की, तो ये हर साल जो है किस महीने में लगता है? तो हर साल लगता है फरवरी के महीने में। कौन से महीने में? फरवरी के। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा क्या कहता है, सरकारिया मिशन के रिलेटेड भाई हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए जो भाई रेगुलर क्लास कर रहे हैं ना, उनसे तो मैं उम्मीद करूंगा कि ये क्वेश्चन गलत ना हो, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको करवाता आ रहा हूँ मैं, ठीक है। अगर आपको याद होगा, आपको हिंट देता हूँ, आर्टिकल 131 आया याद कुछ? आर्टिकल 131 किससे रिलेटेड था, ठीक है। और इसके सिवा ओरिजिनल, ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन थी इसमें, ठीक है। आ रहा है याद आपको कि नहीं आ रहा, ठीक है। तो ये था स्टेट और सेंटर के बीच के रिलेशन का, ठीक है, जो कि सरकारिया कमीशन भी उसके अंडर तहत शामिल था, ठीक है। तो ये हमारा किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए के साथ, to review centre and states relationship, ठीक है। सेंटर और स्टेट के रिलेशनशिप पे तीन वर्ड याद रखिए। आर्टिकल कौन सा आता है? 131, ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन रहती है, ठीक है, और सुप्रीम कोर्ट की रहती है इसमें, सुप्रीम कोर्ट का रोल रहता है। और कमीशन की बात कर ली जाए तो सरकारिया कमीशन जो है इसमें आता है मेरे भाई। क्लियर है यहाँ तक?
नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है ना होमोजीनियस मिक्सचर, ठीक है। देखिए इंग्लिश में भी क्वेश्चन दिए हुए हैं, ठीक है, और हिंदी में भी हैं। जो कुछ भाई हिंदी में पढ़ना चाहते हैं वो हिंदी में पढ़ लीजिएगा, जो कुछ भाई इंग्लिश वाले हैं वो इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं, उसमें ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो बात करते हैं यहाँ पे होमोजीनियस मिक्सचर की। तो होमोजीनियस मिक्सचर यहाँ पे कौन सा है, ठीक है, इनमें कौन सी एग्जाम्पल है जो होमोजीनियस मिक्सचर होता है। सबसे पहले बात करते हैं कि होमोजीनियस मिक्सचर जो है वो होता क्या है। इसमें देखिए कंपोनेंट्स जो होते हैं ना वो सेम प्रोपोर्शन में रहेंगे। क्या होता है होमोजीनियस मिक्सचर में कंपोनेंट्स जितने भी होते हैं वो सभी सेम प्रोपोर्शन में रहते हैं, ठीक है, और उसमें इजीली डिजॉल्वेबल होते हैं। तो इसका आंसर क्या रहेगा, सॉल्ट सॉल्यूशन। सॉल्ट सॉल्यूशन जो है इसमें बिल्कुल सही जवाब रहेगा। क्लियर है यहाँ तक? किसी क्वेश्चन में कोई डाउट वगैरह रह जाए तो आप बता सकते हैं। चलिए करंट अफेयर्स की बात करते हैं एक। तो क्वेश्चन क्या बोला गया है, एक तारीख, ठीक है, एक घंटा एक साथ कैंपेन जो है ये रिसेंटली न्यूज़ में रहा है, ठीक है, वो किसके रिलेटेड है। चलिए ऑप्शंस पढ़ते हैं। क्या ये क्लीनिनेस ड्राइव के रिलेटेड है, ठीक है, स्वच्छता अभियान से संबंधित है, या कि या फिर ये है switch off lights for one hour, क्या ये लाइट्स को एक घंटा बंद करने के लिए है, या फिर पुलिस की मदद करने के लिए एक घंटा, ठीक है, या फिर इन्वायरमेंट के रिलेटेड कैंपेन है मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट के द्वारा। क्लियर है? तो ये जो कैंपेन है मेरे भाइयों, एक तारीख एक घंटा एक साथ, तो ये है क्लीनिनेस ड्राइव, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही रहेगा। और ये कब मनाया गया था? महात्मा गांधी जी के बर्थ डे के ऊपर। क्लियर है मेरे भाइयों? चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है यहाँ पे, who launch India's first indigenously developed next generation magnetic resonance imaging, ठीक है, M R I, M R I scan होते हैं ना, अगर आप हॉस्पिटल्स में गए होंगे, हॉस्पिटल का कुछ मालूम होगा, ठीक है, कभी इमरजेंसी पड़ी होगी तो एम आर आई करके स्कैन्स होते हैं, ठीक है, तो वही है, बस इसको मॉडिफाई कर दिया गया, न्यूली लॉन्च हुआ है, ठीक है। तो ये जो है ये किसके द्वारा लॉन्च जो है वो किया गया है, ठीक है। तो doctor Rajendra Singh, sorry Jitendra Singh, doctor Jitendra Singh जो है इनके द्वारा जो है ये लॉन्च किया गया। तो ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा हमारा बिल्कुल सही रहेगा, ऑप्शन नंबर सी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही रहेगा। अब इसके साथ एक और टैग लगेगा मेक इन इंडिया का, ठीक है, किसका लगेगा, मेक इन इंडिया और made for world, made for world. Clear है? साथ साथ में नोट्स वगैरह बनाते जाइएगा आप सभी भी। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो कालबेलिया डांस की बात करते हैं अभी हम। तो कालबेलिया डांस जो है, ठीक है, कालबेलिया डांस जो है ये जनरली जो है वो कौन से राज्य में भारत के परफॉर्म किया जाता है, ठीक है। इसके सिवा एक चीज़ और बता दूं, व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा जात से, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे आपको अपडेट्स जो हैं वो मैं टाइमली देता रहता हूँ, और जो भी नई नई चीज़ें होती हैं ना सीखने वाली, कुछ शॉर्ट फॉर्म्स लग गई मेरे हाथ या कुछ भी इंपॉर्टेंट लगेगा तो वो भी मैं वहाँ पे शेयर करता रहता हूँ, ठीक है।
तो आते हैं अपने क्वेश्चन पे। तो कलबेलिया जो है वो डांस जो है वो कहाँ परफॉर्म किया जाता है मेनली, ठीक है। तो कलबेलिया की बात की जाए मेरे भाइयों तो ये कहाँ किया जाता है? ये किया जाता है राजस्थान में। कहाँ किया जाता है? राजस्थान में जो है ये किया जाता है। और आप मानेंगे कि ये यूनेस्को की लिस्ट में भी है। 2010 में ये यूनेस्को में शामिल हो चुका था। कहाँ हो चुका था? 2010 में शामिल हो चुका था। और जैसे ये वीडियो अपलोड होगी इसके बाद आपको नीचे में बाकी जो अदर इंपॉर्टेंट डांसेस हैं स्टेट्स के, ठीक है, जैसे घूमर, गरबा, गिद्दा, लावनी, कलबेलिया, जो भी है मतलब, और वो सभी के आपको लिस्ट मैं व्हाट्सएप ग्रुप में डाल दूंगा। कहाँ डालूंगा? व्हाट्सएप के ग्रुप में डाल दूंगा, ज्वाइन कर लीजिएगा सभी भाई। क्लियर है? तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? Separation of religion from the state is referred to as. Separation of religion, ठीक है, अलग अलग रीजन्स का, ठीक है, धर्मों को राज्य से अलग अलग करने को क्या कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है? धर्म के रिलेटेड यहाँ पे एक ही वर्ड दिख रहा है, ठीक है। मोनार्की क्या आ जाएगा? राजा के रिलेटेड। डेमोक्रेसी आ जाएगा लोकतांत्रिक, रिपब्लिक आ जाएगा गणतंत्र है, ठीक है, फ्रीडम है, ठीक है, रिपब्लिक का मीनिंग होता है फ्रीडम, ठीक है। तो यहाँ पे सेकुलरिज्म जो वर्ड है ये आता है रिलीजन्स के रिलेटेड, तो ऑप्शन नंबर सी जो है हमारा बिल्कुल सही जवाब रहेगा। क्लियर है यहाँ तक? कोई डाउट तो नहीं इस क्वेश्चन में? <clears throat> चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, देखिए भाई यहाँ पे 2011 के सेंसस की बात की गई है इस क्वेश्चन में भी। 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग के मैं आपको सब करवा चुका हूँ कि लिटरेसी रेट किसका हाई था, किसका लो था, स्टेट कौन सी थी, यूनियन टेरिटरी का, ठीक है, सेक्स रेशो पे करवा चुका हूँ, एजुकेशन सब मतलब ऑल ओवर कवर हो चुका है, ठीक है। अभी ये फिर से है आया है यहाँ पे, तो यहाँ पे पूछा है कि literacy rate, literacy rate India का पूछा गया, ठीक है। तो इंडिया का था लगभग 74.04%। चलिए आपको होमवर्क दे रहा हूँ मेरे भाइयों, ठीक है, ईमानदारी से सभी दोस्तों ने आंसर देना है। मेल और फीमेल का लिटरेसी रेट बताइए कितना था 2011 में, ठीक है, मेल और फीमेल का लिटरेसी रेट कितना था। क्लियर है यहाँ तक? चलिए तब तक हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सभी दोस्त जो है नीचे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देंगे। तो अगले क्वेश्चन में क्या बात की गई है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो जीडीपी कैलकुलेट करती है। जीडीपी क्या होती है? ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है। कौन सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो जीडीपी को कैलकुलेट करती है? तो नेशनल स्टैटिस्टिकल, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन। तो ऑप्शन नंबर ए जो हमारा बिल्कुल सही आंसर रहेगा, ठीक है, option number A question number ninth का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ट्रंप एक जो टर्म है, ठीक है, ट्रंप और टर्म जो किस खेल से संबंधित है? स्नूकर से, साइकिलिंग से, क्रिकेट से या फिर ब्रिज से। ब्रिज देख के ना सुनिए, ये वर्ड आपको नया तो नहीं लग रहा, ठीक है। ब्रिज क्या होता है? ये ताश के पत्ते होते हैं ना, प्लेइंग कार्ड्स जो होते हैं, ठीक है, वैसी ही गेम होती है ये, ठीक है। तो वो ब्रिज आपको वो उसके साथ रिलेट कर सकते हैं, कोरिलेट, ठीक है। तो ट्रम्प वर्ड जो है ये ब्रिज से रिलेटेड ही है, तो ऑप्शन नंबर सी इसमें हमारा बिल्कुल सही रहेगा। स्नूकर आप सभी को मालूम होगा, वो डिब्बे वाली गेम जो होती है, ठीक है। साइकिलिंग मालूम है, क्रिकेट मालूम है, नॉर्मल सी बात है, क्लियर है। तो ऑप्शन नंबर सी ट्रम्प जो वर्ड है ये किससे रिलेटेड है? ये ब्रिज से रिलेटेड है।
बढ़ते हैं अपने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो देखिए मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, ये जो सीरीज़ मैं आपकी लेके चल रहा हूँ ना gk gs की मेरे भाइयों, कंप्लीट अगर आप इसको कर लेंगे ना तो कांस्टेबल लेवल के, जीडी लेवल के, ठीक है, जो एग्जाम्स रहेंगे ट्रेड्समैन लेवल के, आप इजीली जो है मैं कह रहा हूँ इतनी सी जीके से कर लेंगे आराम से, ठीक है, जितनी सी मैं आपको ये सीरीज़ करवाऊंगा, ठीक है। तो नक-, अगला क्वेश्चन जो है वो देखते हैं क्या है। इन्होंने पूछा कि कौन सा वाटरवे है जो भारत को श्रीलंका से सेपरेट करता है। श्रीलंका और भारत के बीच का वाटरवे का नाम बताइए, ठीक है, जलमार्ग। तो वो कौन सा आता है? वो आता है पाक स्ट्रेट। कौन सा आता है मेरे भाइयों? पाक स्ट्रेट जो है ये इंडिया और श्रीलंका को अलग करता है। इसके सिवा और भी बहुत से होते हैं, ठीक है, जैसे स्विज कैनल का पूछ लिया जाता है, वो मेडिटेरियन सी और रेड सी को अलग करते हैं। बेरिंग का पूछ लिया जाता है, वो आर्कटिक और पैसिफिक को अलग करते हैं, ठीक है। ये जो भी हैं ये ऐसे अलग से रहते हैं ना, उनका क्या करता हूँ कि मैं फ़ोटोज़ जो है वो वहाँ पे डाल देता हूँ व्हाट्सएप ग्रुप में, ठीक है, तो वहाँ से आपको पढ़ने में जो है आसानी हो जाती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इनमें से नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज कौन सा है, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा एक गैर नवीनकरणीय संसाधन है, ठीक है, सौर ऊर्जा, कोयला, जल या फिर मत्स्य पालन। मत्स्य पालन, मछली पालन, क्लियर है, फिश, ठीक है, फिशरीज। इन्होंने पूछा नॉन रिन्यूएबल, ठीक है, जिसको हम दोबारा से जो है उपयोग में नहीं ला सकते, ठीक है। मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए आपको मैं वाटर बताता हूँ, ठीक है, अभी हमने वाटर है, ठीक है, वाटर को एक जगह हमने यूज़ कर लिया, ठीक है, हाथ धो लिए उससे, बट वो वाटर हमारा फिर भी यूज़ हो सकता है। हाथ धोने के बाद वो पानी तो बचेगा, उसको हम पौधों में डाल सकते हैं, फ्लावरिंग के लिए कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो वैसे ही इनकी एग्जांपल है, जैसे पेट्रोल अगर हम बाइक में डालते हैं ना, ठीक है, तो पेट्रोल डाल के अगर हमने एक किलोमीटर बाइक चला ली तो पेट्रोल जो उड़ गया वो वापस नहीं आएगा, वो होते हैं नॉन रिन्यूएबल। तो इनमें जो है वो नॉन रिन्यूएबल कौन सा है? तो कोयला जो है ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा। कोयला जब एक बार जल जाता है तो वो दोबारा से नहीं आता है, ठीक है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। World habitat day, world habitat day जो है वो 1986 में जो है वो फर्स्ट टाइम मनाया गया था, ठीक है। और ये कहाँ मनाया गया था? फर्स्ट टाइम केनिया में मनाया गया था मेरे भाइयों, ठीक है। वर्ल्ड हैबिटेट डे केनिया में मनाया गया था और इसकी थीम जो है, थीम की बात की तो थीम इसकी क्या थी? राइट फॉर शेल्टर, ठीक है, sorry shelter is my right, कुछ ऐसा ही था, राइट फॉर शेल्टर की शेल्टर इज माई राइट, ठीक है, शेल्टर इज माई राइट, ठीक है, ये इसकी थीम थी, ठीक है। ये हो गया इसके रिलेटेड इंपॉर्टेंट। चलिए अब हम पढ़ते हैं अपना क्वेश्चन कि वर्ल्ड हैबिटेट डे जो है वो फर्स्टली सेलिब्रेट किया गया 1986 में at which of the following place. ये तो मैंने बता ही दिया आपको, केनिया में किया गया था, ठीक है। तो कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो केनिया में जो है ये किया गया था सबसे पहले सेलिब्रेट।
चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which of the following statement is about non plan expenditure of the central government is correct. इनमें हमें बताना है कि इन स्टेटमेंट्स में से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो नॉन प्लान एक्सपेंडिचर से संबंधित है, ठीक है, उसको लेकर सही है। नॉन प्लान एक्सपेंडिचर एक्चुअली में होता क्या मेरे भाइयों, सुनो, जो कि आप कह सकते हैं ना डे टू डे बेस पे जहाँ पे गवर्नमेंट के खर्चे होते हैं, ठीक है, डे टू डे बेस पे जहाँ मान लीजिए अभी कोई काम आया उसमें खर्च हो गया, ठीक है, जो प्लान्ड नहीं किए होते हैं काम, ठीक है। अब मान लीजिए कि भाई मेरे को प्लान, गवर्नमेंट ने प्लान कर दिया कि हाँ हमें भाई एम्स की कमी है तो हम एम्स बनाएंगे, तो वो आ जाएगा प्लान्ड में, ठीक है। तो जो बिना प्लान के किए होते हैं वो होती है नॉन प्लान्ड। क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। तो ये इनमें से जो है वो कौन सा करेक्ट है? The expenditure is on interest payment, क्या ये जो नॉन प्लान एक्सपेंडिचर होता है ये इंटरेस्ट पेमेंट के बेस पे होता है। दूसरा ऑप्शन कहता है कि एक्सपेंडिचर जो है वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के ऊपर होता है। तीसरा कहता है कि एक्सपेंडिचर जो है वो एग्रीकल्चर के ऊपर होता है। और फोर्थ कहता है कि इनमें से किसी के ऊपर भी नहीं होता भाई, ठीक है। तो एक्चुअल में किस पे होता है, वो इंटरेस्ट बेस पे होता है, ठीक है, इंटरेस्ट पेमेंट के बेस पे होता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा बिल्कुल सही रहेगा यहाँ पे। कौन सा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि अगर साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात की जाए तो भाई ये प्लान्ड में आएगा, ठीक है, क्योंकि साइंस टेक्नोलॉजी वो छोटी चीज़ नहीं है, ये बहुत बड़े लेवल पे है, तो इसके लिए पहले प्लानिंग चाहिए। एग्रीकल्चर में किसको लोन देना है, किसान को कितना लोन देना है, कितना बीमा देना है, माफ़ करना, जो भी है, ये सब प्लानिंग वाली चीज़ें हैं। क्लियर है? तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहते हैं कि इनमें से कौन सा जो है कि रूरल प्रोग्राम नहीं है। रूरल, ठीक है, गांव के रिलेटेड प्रोग्राम जो है वो नहीं है, ठीक है, गांव के रिलेटेड। तो HRIDAY हृदय जो है ये गांव के रिलेटेड नहीं है, ये जो है किसके रिलेटेड आता है, ये अर्बन के रिलेटेड आता है, ये शहर के रिलेटेड आता है। किसके रिलेटेड आता है, शहर के रिलेटेड, ठीक है। सैगी जो है, ठीक है, इसका लिख लीजिए आप, फुल फॉर्म लिखिए, संसद आदर्श ग्राम योजना। क्या है, संसद आदर्श ग्राम योजना, ठीक है। नरेगा आप सभी को पता है, नरेगा लिखवाने की ज़रूरत नहीं। तीसरा जो है ये अर्बन के रिलेटेड है, और ये फोर्थ नंबर जो है DDUGKY करके, ठीक है, ये ग्रामीण कौशल्य योजना है। क्या है ये, ग्रामीण कौशल्य योजना है। क्लियर है? फुल फॉर्म लिख लीजिए भाई, वो फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं वो आपसे, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक चीज़ और बता दूं यार आपको, लाइक कर दो भाई वीडियो को सभी दोस्त, ठीक है, लाइक भी करना ज़रूरी होता है जो कि बिल्कुल फ्री का होता है। नीचे देखिए साइन दिख रहा होगा लाइक का, लाइक कर दीजिएगा। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया मेरे भाइयों तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अपने। Finance minister has approved Navratna status for dash in August 2023। Finance ministry जो है उसने अप्रूव किया है नवरत्ना का स्टेटस किसके लिए, ठीक है, किसके लिए, अगस्त 2023 में, ठीक है, किसके लिए क्या है जल्दी से, तो ये क्या गोवा शिपयार्ड के लिए क्या है, भारत कुकिंग कोल के लिए, सेंट्रल कोल फील्ड्स के लिए, या फिर ONGC विदेश के लिए, ठीक है। ये किसके अंडर आता है मेरे भाइयों? ये आता है central sector public sector enterprises के अंदर, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस के अंदर जो है ये आता है ONGC, ठीक है। तो इसके रिलेटेड जो है नवरत्ना स्टेटस जो है वो अप्रूव्ड किया गया है फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है म्यूजिक के रिलेटेड, फिर से एक और क्वेश्चन आता हूँ। Who is the first Indian classical musician to perform at United Nation? पहला भारतीय क्लासिकल, ठीक है, क्लासिकल सांस्कृतिक जो म्यूजिशियन है जिसने यूनाइटेड नेशन में परफॉर्म किया है, ठीक है। तो वो हमारा आंसर क्या रहेगा? M S Subbulakshmi. M S Subbulakshmi, इनको एक अवार्ड मिला था। कौन सा अवार्ड मिला था भाई, है किसी को याद ये क्वेश्चन? क्योंकि मैं करवा चुका हूँ। मैं आपको होमवर्क में वही क्वेश्चन देता हूँ जो क्वेश्चंस मैंने पीछे की क्लासेस में करवा चुके होते हैं, ठीक है। क्योंकि भाई पता तो चलना चाहिए ना कि अगर आप रेगुलर क्लासेस कर रहे हैं तो आपके दिमाग में वो चीज़ें बैठ रही हैं कि नहीं बैठ रही हैं, आप उन चीज़ों को ढंग से पढ़ रहे हैं, रिवाइज़ कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप डेली आए, डेली क्लास देखी, चले गए, तो उससे भाई कुछ नहीं होने वाला। जो सच बात बता रहा हूँ आपको, होगा कैसे, क्लास देख रहे हैं, साथ साथ में नोट्स बनाते जाइए। अगर कोई क्वेश्चन आपको आता है तो उसका मत लिखिए, ठीक है। जो क्वेश्चन नहीं आते हैं उनके नोट्स बनाइए और शाम को एक बार फिर से जो है वो रिवीजन करिए। शाम को या सुबह क्लास खत्म होने के बाद एक बार फिर से रिवीजन करिए, उस तरह से आपको क्वेश्चन याद रहेंगे। फिर ऐसे पढ़ेंगे तो आपको जाके एग्जाम में जाने का फ़ायदा होगा। अदरवाइज़ डेली आएंगे, डेली यूट्यूब पे क्लास देखेंगे, चले जाएंगे, पूरा दिन मस्ती करेंगे, तो उससे कोई फ़ायदा जो है वो नहीं होने वाला है, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which of the following is the most abundant hydrocarbon pollutant, ठीक है। इनमें से सबसे ज़्यादा मात्रा में हाइड्रोकार्बन जो है वो प्रदूषण जो है इनमें कौन सा डालता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सबसे प्रचुर मात्रा में हाइड्रोकार्बन प्रदूषक है, ठीक है। मीथेन, बुटेन, मीथेन, बुटेन यही जो है ये करते हैं, ठीक है। प्रोपेन में नहीं आएगा, इथेन में नहीं आएगा, ठीक है। तो मीथेन जो है ये सबसे ज़्यादा हाइड्रोकार्बन इसमें पोल्यूशन जो है वो होता है, किसमें होता है? मीथेन में, ठीक है। बुटेन की बात कर ली जाए, बुटेन का सी फोर एच टेन, ठीक है, फॉर्मूला है, क्लियर है यहाँ तक। चलिए क्वेश्चन समझ आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं? सभी बच्चे अपना एक बार रिव्यू दे देंगे कि सर हाँ क्वेश्चन हमें समझ आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं, कुछ इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, जो भी आपके अकॉर्डिंग हो वो आप एक बार ज़रूर जो है कमेंट बॉक्स में बताइए। अगर मुझे कुछ इंप्रूवमेंट की ज़रूरत होगी तो वो लिख के बताइए, मैं डेफिनेटली वो चीज़ भी इंप्रूव करूँगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है डायमेंशन ऑफ फुटबॉल ग्राउंड का पूछा गया भाई। फुटबॉल ग्राउंड जो है उसका डायमेंशन जो है वो कितना होता है, ठीक है। फुटबॉल ग्राउंड का डायमेंशन कितना होता है? तो फुटबॉल ग्राउंड का डायमेंशन होता है 105 मीटर लंबा और चौड़ाई में कितना होता है 68 मीटर, ठीक है। 68 मीटर जो है वो चौड़ाई में होता है और 105 मीटर जो है वो लेंथ में होता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा जो है यहाँ पे बिल्कुल सही जाता हुआ हमें दिखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन जो है, ठीक है, आज की क्लास का लास्ट, क्वेश्चन है कि कौन सी बुक जो है वो गांधी जी के द्वारा लिखी गई है, ठीक है, कौन सी बुक जो है वो महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखी गई है? द इंडियन पिलग्रिमेज, हिंद स्वराज, इनमें से कोई नहीं, या फिर वाई I am atheist, ठीक है, कौन सी जो है बुक लिखी गई है? मैं नास्तिक क्यों हूँ, भारतीय तीर्थयात्री, हिंद स्वराज, या फिर इनमें से कोई नहीं। बहुत बढ़िया, ठीक है। तो देखिए महात्मा गांधी जी का जो है वो ज़्यादा जो है वो मॉडर्न हिस्ट्री में ये पोर्शन जो है वो कवर होता है। किसमें होता है ज़्यादा? मॉडर्न हिस्ट्री में। और मैं ट्राई करूंगा कि आपको सब्जेक्ट वाइज, जैसे जियोग्राफी की अलग से हो गई, एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवल, मॉडर्न, ठीक है, ये सभी का एक एक लेक्चर में जो आपको कंप्लीट करवा दूं, फिर से रिवीजन के तौर पे वो भी करवा दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे बात कर रहे हैं महात्मा गांधी जी की बुक की, तो हिंद स्वराज जो है हमारा बिल्कुल सही आंसर रहेगा। क्लियर है यहाँ तक? तो आज की क्लास के जितने क्वेश्चंस थे मेरे भाइयों हो चुके हैं। कुछ आपको बीच में मैंने एक दो क्वेश्चन जो है वो होमवर्क में दिया हुआ है, आप सभी अच्छे से ईमानदारी से उनके आंसर देने की ट्राई कीजिए अगर आपको मालूम है तो, अगर नहीं मालूम है गूगल से सर्च करके दीजिए आंसर, ठीक है। और जाते जाते वीडियो को लाइक करना है सभी भाइयों ने एक बार, ठीक है, और हो सके तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा जो कि टोटली फ्री है, लाइक भी और सब्सक्राइब भी, ठीक है। और इसके सिवा अगर आपका कोई सजेशन हो, कोई रिव्यू हो तो वो ज़रूर दीजिएगा। बाकी मिलेंगे आपसे फिर से कल नई वीडियो में, नए क्लासेस में, कुछ नए क्वेश्चन के साथ। तो तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।